नमस्कार दोस्तों, सभी पेंशन धारकों और केंद्रीय कर्मचारियों का मैं एक बार फिर से आपके अपने पसंदीदा यूट्यूब न्यूज़ चैनल पर हार्दिक स्वागत करती हूं। दोस्तों, one rank one pension revision का भुगतान कब किया जाएगा, ये हमारे पेंशन धारकों के काफ़ी जो बड़ा कन्फ्यूज़न है, क्योंकि बार बार नई नई updates one rank one pension पर निकल कर आ रही है। पहले सरकार टाइम एक्सटेंशन डालती है, उसके बाद सरकार जो है पीआईबी के थ्रू जो है टेबल जारी करती है, उसके बाद डीईएसडब्ल्यू का भी एक लेटर हमारे पास है। तो इन सभी मामलों में जो है पेंशन धारक उलझ गए हैं कि पेंशन रिवाइज होगी जो उसका भुगतान कब से मिलेगा। तो दोस्तों, आज हम आपको डिटेल में बताएंगे सारी अपडेट। तो अगर आपने पहली बार चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर से दबा लें, जिससे कि आपको आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर ही प्राप्त हो सकें। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के सीधा आते हैं हम अपनी अपडेट पर। तो सबसे पहले दोस्तों हम आपको बता दें कि जो टाइम एक्सटेंशन सरकार ने डाला था वो केस अभी तक पेंडिंग है और उस पर जो है हियरिंग डेट भी दे दी गई है। 9 जनवरी 2022 को जो है डेट दी गई है, 9 जनवरी 2022 को इस पर सुनवाई होनी है। तो जब तक ये केस डिस्पोज्ड ऑफ नहीं हो जाता तब तक कि आप सभी का पेंशन रिवीजन का पैसा नहीं दिया जाएगा, आपको भुगतान नहीं किया जाएगा। और ये जो टाइम एक्सटेंशन है ये आपके भुगतान तक का है, तो इस पर जो है सुनवाई होगी कोर्ट में, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने पहले तीन महीने का समय जो दिया था उसी के अंदर जो है एरियर भुगतान होना था, लेकिन अब जो सरकार का डिसीजन आया है उसके अंतर्गत जो है भुगतान के लिए उन्होंने फोर हाफ ईयरली इंस्टॉलमेंट्स यानी पूरे दो साल का प्रोसेस बताया है। तो उसके खिलाफ भी इंडियन एक्स सर्विसमैन मूवमेंट जो है सुनवाई के समय इस चीज़ पर भी बातचीत होगी। तो दोस्तों अब जो निगाहें टिकी हैं वो टिकी हैं इस हियरिंग पर ही, क्योंकि इसके बाद ही भुगतान का रास्ता जो है साफ होगा। तो दोस्तों ये अपडेट थी, आगे जो भी इस पर लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आपके साथ जुड़ेंगे, शेयर करेंगे। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, जय भारत।